बिग बॉस हाउस में बिना इविक्षिन के ही बिग बॉस हाउस छोड़ने को मजबूर हो गए थे कंटेस्टेंट एक ने तो खा ली थी नींद की गोलियां तीन अदत्ता से पहले भी कई ऐसे कंटेस्टिन रह चुके हैं जिनने बिना एविक्षिन के ही बिग बॉस हाउस छोड़ना पड़ा था इस लिस्ट में सिधार शुकला का नाम भी है शामिल आपको बता दें कि इन दिनों काफी सुर्खियों में है बिग बॉस 16 अब दुरोजिक के एविक्षिन से लोगों के बीच दवरदस्थ हंगामा देखने को भी मिल रहा है इससे पहले तीन अदत्ता के अचानक घर से बेगर होने पर भी सभी लोग हैरान रह गए थे लेकिन बाद में उत्रन की एक्ट्रेस बिग बॉस हाउस में उन्होंने वापस स्वापसी ले ली है जिससे फैंस खुश हो गए थे बताते चलें कि तीन अदता को बिना इविक्षिन के ही घर से बाहर कर दिया गया था लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब कोई कंटेस्टन बिना इविक्षिन के ही घर से बाहर हुआ हो तीना से पहले भी कई कंटेस्टन ऐसे थे जिन्हें या तो अपनी हल्थ कंडिशन को लेकर या फिर किसी दूसरी वज़ा से बिग बॉस हाउस छोड़ना पड़ा था जिसमें सबसे उपर आती है टीना दत्ता बिग बॉस सीजन 16 में एक टास्क के दोरान जब शालीन भनोट को 25 लाक किया फिर टीना में से और सुम्बल में से किसी एक को चुनने का मौगा मिला तो उन्होंने अपनी दोनों दोस्तों को छोड़ कर 25 लाक रुपयों को चुना शालीन के इस फैसले से घरवालों को बड़ा जटका लगा था शालीन के वजर वजर ना दबाने पर टीन एदत्ता को बिग बॉस हाउस छोड़ कर घर से बेघर होना पड़ा था दूसरे नमबर पे हैं अरचना गौतम अरचना गौतम को भी बिना एविक्षन के ही सलमान खान के शो को छोड़ना पड़ा था दरासल अरचना और शिव ठाकरी का जगड़ा हो गया था जिसमें गुस्से में अरचना ने शिव का गला पकड़ लिया था इस घटना के बाद शिव की वज़ा से अरचना बिग बॉस हाउस छोड़ने पर मजबूर हो गई थी लेकिन बाद में एक्ट्रिस को बिग बॉस 16 में री एंट्री करवाई गई तीसरे नमबर पे हैं इजास खान बिग बॉस 14 के कंटेस्टन इजास खान को भी एश शो बीच में ही छोड़ना पड़ा था शो में इजास खान और पवित्रा पुनिया की जोड़ी खूब जमी थी लेकिन अपने पुराने वर्क कमेंट्स के कारण इजास को बीच में ही ये शो छोड़ना पड़ा था तीसरे नमबर पर चौते नमबर पे नाम आता है सिधार शुकला एक्टर सिधार शुकला बिग बॉस 13 के विनर बने थी लेकिन सिधार को बीच में ही सलमान खान के शो को छोड़ना पड़ा था दरासल सिधार शुकला को बुखार हो गया था जिसके कारण एक्टर को कुछ दिनों के लिए अस्पताल में भरती रहना पड़ गया था इसके बाद नाम आता है देवलीना भटा चारे का जिनने बिग बॉस 13 का हिस्सा बनी थी इस दोरान उन्हें बैक इंजरी हो गई थी जिसके कारण देवलीना को बीच में ही बिग बॉस छोड़ना पड़ गया था इसके बाद नाम आता है पारस चाबडा का बिग बॉस 13 में एक टास्क के दोरान पारस चाबडा की उंगली में चोट लग गई थी और यह चोट इतनी भयानक थी कि एक्टर को अपनी उंगली की सरजरी करवानी पड़ गई थी इस घटना के दोरान कुछ दिनों के लिए बिग बॉस हाउस से बाहर गए थी इसके बाद नाम आता है विकास कुपता का जिन्होंने बिग बॉस 11 में हिस्सा लिया था मास्टर माइन के नाम से मशूर विकास सीजन 14 में नज़र आये थी हाला कि इस दोरान उनकी तब्यत खराब हो गई थी जिसके कारण विकास को कुछ समय के लिए बिग बॉस हाउस से बाहर जाना पड़ा था इसके बाद अफसाना खान जो की एक सिंगर है बिग बॉस 15 का हिस्सा बनी थी शो में पैनेक अटेक आने के कारण उन्हें बाहर जाना पड़ा था लेकिन बाद पे अफसाना की बिग बॉस हाउस में दोबारा एंट्री हुई थी आखिर में नाम आता है जुबेर खान का जो की 11 बिग बॉस के सीजन में कंटेस्टन की रूप में आये थे इन्होंने नींद की गोलियां खाली थी जिसके बाद उन्हें जल्दबाजी में अस्पताल में भरती करवाना पड़ गया था बाद में जुबेर को बिग बॉस हाउस से विक्ट कर दिया गया था इसी तरह कई लोग ऐसे हैं जिनको बिना इविक्शन के ही घर से बाहर कर दिया गया था ऐसी तमाम जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले